Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी कैसे आप घर में ही खुद से अपनी हेयर को हाईलाइट कर सकते हैं streax का ये अल्ट्रा हाईलाइट यूज़ करके। मेरी जो शेड है कॉफ़ी कैपुचिनो, जो लोग नेचुरल काइंड ऑफ हाईलाइट करना चाहते हैं, हेयर को ज़्यादा ब्लॉन्डे इफेक्ट नहीं देना चाहते, वो लोग ये cappuccino coffee शेड यूज़ कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं प्राइस से। इसकी प्राइस जो है वन सिक्सटी रुपीज़ है। बॉक्स के अंदर आपको पहले जो मिलती है लीफलेट, लीफलेट में आपको सब कुछ डिटेल्स में दी जाती है कैसे आप इसे यूज़ करेंगे। बॉक्स के ऊपर भी बहुत अच्छी से स्टेप बाय स्टेप मेंशन किया हुआ है। बॉक्स के अंदर पहले आपको मिलती है कंडीशनर, फोर शासे आपको कंडीशनर मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको दिख रही है दो स्टेप्स है। येस, अगर आप cappuccino coffee colour highlight करते हो तो आपको दो स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। अदर्स जो कलर होती है उसमें आपको बस एक स्टेप फॉलो करना पड़ता है, तो इस शेड में आपको थोड़ा टाइम लगेंगे। तो फर्स्ट जो स्टेप है उसमें आपको क्या क्या मिलेंगे, डेवलपर मिलेंगे, ब्लॉन्डे पाउडर मिलेंगे एंड उसके साथ आपको एक एप्लीकेटर ब्रश भी मिल जाएंगे। एंड सेकंड जो स्टेप है उसमें आपको मिलेंगे डेवलपर एंड क्रीम, उसके साथ भी आपको एक ब्रश मिलेंगे। इसके अलावा भी बॉक्स के अंदर आपको एक ग्लव भी मिलेंगे। जब आप कलर करेंगे हेयर को आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोसेस। फर्स्ट जो स्टेप है गाइस, उसके लिए आपको चाहिए एक नॉन मेटालिक बाउल। आप कांच का कोई बाउल यूज़ कर सकते हैं। उसमें आपको लेना होगा developer. Developer and blonde powder जो है one is to two ratio में आपको मिलाना होगा, तो पैक में one is to two ratio में ही है। नाउ मेरा जो मिस्टेक हुआ है, मेरी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंगली मुझे दो बॉक्स यूज़ करना चाहिए था, मैंने एक किया है, तो मेरी जो हाइलाइटर क्रीम मतलब ये जो प्रोडक्ट है थोड़ा कम पड़ गई थी। तो ऑब्वियसली अगर आपकी हेयर लॉन्ग है, मेरी तरह है, मुझसे भी लॉन्ग है, तो आप दो बॉक्स यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर मैंने ब्लॉन्डे पाउडर भी ले लिया है। इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आती है एप्लीकेशन स्टेप। तो उसके लिए आपको आपकी हेयर को पहले से ही क्लीन एंड ड्राई कर लेना होगा। उसके बाद हेयर को आप डिटेंगल कर लीजिए। इसके बाद आपको जो ज़रूरत होती है highlighting cap की, या फिर आपके पास अगर एल्यूमिनियम फॉइल है उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। ना मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है, मैं क्या कर रही हूँ, घर में ही एक highlighting cap बना रही हूँ। उसके लिए आपको चाहिए इस तरह की पॉलीथिन। तो इस तरह की पॉलीथिन आपको घर में ईजिली मिल जाएंगे। इसे आपको इस तरीके से आपके हेयर के ऊपर अप्लाई कर लेना है, जस्ट लाइक this. के बाद आपको इस तरह की कुछ टूल लेना होगा एरो एंड टाइप का, उसी से आपको पॉलीथीन में होल बनाना होगा एंड उसी से आपकी हेयर को सिलेक्ट करना होगा, जस्ट लाइक this. तो इस तरीके से मैं आठ से दस स्ट्रैंड्स निकाल लूँगी। ये देखिए मैंने निकाल लिया है, सामने से मैंने छः लिया है एंड पीछे से मैंने चार लिया है, तो टोटल मैंने टेन स्ट्रैंड्स सिलेक्ट किया है। एंड अभी ना मुझे अपने आप को जैक स्पैरो की तरह लग रही है। तो अभी मैंने ग्लव्स पहन लिया है एंड जो क्रीम हमने तैयार किया था उसे मैं स्टैंड पर अप्लाई कर लूँगी। पहले एप्लीकेटर से अप्लाई कर लूँगी, उसके बाद है मतलब फिंगर से इस तरह से मैं अच्छी से ब्लेंड कर लूँगी। तो हर एक स्टैंड पर मैं इसी तरह से इसे अप्लाई कर लूँगी। फर्स्ट स्टैंड हो गई है, सेकंड स्टैंड पर भी मैं ऐसे ही अप्लाई कर लूँगी एंड पूरी हेयर पर इसे आपको अप्लाई करना है, मतलब सिलेक्टेड हेयर पर। ये देखिए मैंने कर लिया। इसके बाद आपको वेट करना है थर्टी मिनट्स तक, मिनिमम आपको थर्टी मिनट्स तक वेट करना है। घर में ही रहिए, धूप में मत जाइए। ओके, इसके बाद चलते हैं सेकंड स्टेप पर। सेकंड स्टेप के लिए आपको क्या करना है, अगेन एक कांच की बॉल लेना है, उसमें आपको डेवलपर एंड क्रीम एक साथ निकाल के मिक्स कर लेना है। नाउ आप पूरी यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर रेशियो ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, ये प्री मेजर्ड है। कलर एंड डेवलपर निकालने के बाद इसे अच्छी से अगेन मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए गाइस, मैंने क्या किया है, मेरी प्लास्टिक के नीचे जो हेयर था मैंने उसे टाई कर लिया एंड ऊपर का जो हेयर है उसे मैंने अच्छी से वॉश करके ड्राई कर लिया। आ, मैंने प्लास्टिक को नहीं निकाला है, आप भी ऐसा ही कर लीजिएगा। इसके बाद अगेन हर एक स्टैंड पर मैं कलर अप्लाई कर रही हूँ, just like this. Colour apply करने के बाद हेयर को पीछे ले जा रही हूँ एंड इसी तरह से सारी हेयर पर मैंने ये क्रीम अप्लाई कर लिया। इसे अप्लाई करने के बाद अगेन आपको 30 से 45 मिनट्स तक वेट करना है। उसके बाद हेयर को शैम्पू कर लेना है एंड कंडीशनर अप्लाई कर लेना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आ, मेरी जो प्रोडक्ट है कम पड़ गई थी, मेरी हेयर लेंथ पे नहीं हुआ था, मैं दो पैक यूज़ करती तो अच्छा होता। एंड ये देखिए फर्स्ट जिस स्टैंड पर मैंने कलर अप्लाई किया था, मतलब हाईलाइट किया था, वो स्टैंड कितनी अच्छी से कलर हो गई। बाकी स्टैंड्स पर मैंने उतना ज़्यादा अप्लाई नहीं किया, मतलब नहीं हो पाया, प्रोडक्ट उतना ज़्यादा नहीं था, तो कुछ इस तरीके से कलर हुआ है। फ्रैंकली स्पीकिंग गाइज, मैं ऐसा ही चाहती थी, ज़्यादा इफेक्ट नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं जिस प्रोफेशन में हूँ, मैं एक टीचर हूँ, मैं इस तरह नहीं कर सकती, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मैं इस तरह से हाईलाइट नहीं कर सकती, अजीब लगता है। एंड अभी जो है स्कूल छुट्टी है, स्कूल नहीं जा रहे, तो मैंने सोचा चलो हाईलाइट ट्राई कर लेते हैं एंड दिस इज़ अमेजिंग, मुझे बहुत ही अच्छा लगा है गाइज। आप भी ट्राई कर सकते हो। हाँ, अगर आपकी हेयर लॉन्ग है तो आप दो बॉक्सेस यूज़ कीजिएगा एंड काफ़ी अच्छी है गाइज, आपकी काफ़ी टाइम एंड पैसे भी बच जाएंगे। एंड मेरी रिक्वेस्ट आपसे यही है कि आप ब्लीच बिल्कुल भी हेयर पर मत अप्लाई कीजिएगा। ब्लीच थर्टी फोर्टी में मिल जाता है बट वो हेयर के लिए काफ़ी हानिकारक होती है। उससे अच्छा है आप इस तरीके से streax का ये हाईलाइटिंग किट परचेज़ कर लीजिए एंड घर में ही यूज़ कीजिए। काफ़ी ईजी टू यूज़ है एंड रिजल्ट भी काफ़ी अच्छी है। तो गाइज आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे से और वैसे वीडियोज़ के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। बाय।